नमस्कार, स्वागत है आपका और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल remake edupath. Sakshamta Pariksha 2 इसके Admit Card download करने की सूचना आ गई है और आपको वेब पोर्टल्स और सोशल मीडिया के माध्यम से ये खबर निकल के आ रही है और ये प्रमाणिक सूत्रों से भी ये खबर निकल के आ रही है कि जल्द ही Admit Card download करने का लिंक लाइव हो जाएगा। तो कब से लिंक लाइव होगा, कौन सा डेट है, क्या टाइम है, इसको हम इस वीडियो में जानेंगे और download कैसे करेंगे इस वीडियो के माध्यम से हम लोग ये जानेंगे। तो जो सूचना निकल के आ रही है, जो सूत्र बता रहे हैं, तो Admit Card अब download करने का जो लिंक है वो लाइव हो जाएगा 21 जून 2024 को और 11 बजे के बाद आप कभी भी download कर सकते हैं, 11 बजे सुबह के बाद। इसके बाद होगा क्या कि इसका जो लिंक है वो आपको लाइव हो जाएगा वेबसाइट, इस एरिया में आपको लाइव हो जाएगा, यहाँ पे इस एरिया में आपको लाइव हो जाएगा। यहाँ आप जो वहां Admit Card download करने का लिंक लाइव हो जाएगा और उस आप कैसे download करेंगे हम आगे देखते हैं। तो सूचना यह है कि 21 जून 2024 की 11 बजे के बाद कभी भी Admit Card download करने का लिंक लाइव हो जाएगा। तो आइए देखते हैं वीडियो में आगे देखते हैं कि कैसे हम Admit Card को है download करेंगे। बड़ी साधारण प्रक्रिया है, इसको देखें, किसी साइबर कैफे में जाने की जरूरत है नहीं। तो आइए देखते हैं कि कैसे हम उसको download कर सकते हैं। समिति ने तो आइए देखते हैं, आप गूगल क्रोम में जाएंगे और गूगल क्रोम में आईडी डालेंगे bseb sakshamta dot com. जब जाएंगे तो ये लॉगिन पेज खुल के आएगा। जब लॉगिन पेज खुल के आएगा तो लॉगिन पेज के ऊपर ही यह लिंक पड़ा होगा आपको download Admit Card का। ये download Admit Card का जो लिंक पड़ा होगा, इस download Admit Card के लिंक पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके पास एक और पेज खुल के आएगा और एक पेज खुल के आएगा, उसमें कुछ इन्फॉर्मेशन दिए रहेंगे, आपको बताएगा कि कैसे आपको और कब तक और कब से ये इन्फॉर्मेशन आपको दिया रहेगा। उसके बाद इसको download कैसे करना है, इसको download कैसे करना है, इसके राइट साइड में लिखा हुआ है एप्लीकेशन नंबर। आप अपना एप्लीकेशन नंबर यहाँ डालेंगे, इस एप्लीकेशन नंबर पे डाला जा सकता है और डालने के बाद आप यहाँ डेट ऑफ बर्थ यहाँ डालेंगे। जैसे डेट ऑफ बर्थ डालेंगे आपको नीचे कहेगा कि कैप्चा डालिए, कैप्चा डालिए। कैप्चा डालने के लिए कहेगा, ये कैप्चा जो भी आपका कैप्चा आएगा आप कैप्चा को डालिएगा और आप यहाँ क्या कीजिएगा, यहाँ लॉगिन कर जाइएगा। यहाँ लॉगिन किया जाएगा। लॉगिन करने के बाद Admit Card download किया जा सकता है। Admit Card download करने के बाद आप अपना देख सकते हैं क्या कैसे सेंटर है। उसके बाद जो वेरीफाई करने वाला ऑप्शन है वो तो प्रक्रिया में है। मेरा काम बस आप तक ये सूचना पहुंचाना है कि कैसे प्रक्रिया अपना रही है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति, कैसे किया जा सकता है। बस आपके पास एप्लीकेशन नंबर होना चाहिए और डेट ऑफ बर्थ आपको अपना पता ही होगा। एप्लीकेशन नंबर कहाँ से होगा, जब तक फॉर्म भरा नहीं जाएगा एप्लीकेशन आईडी आपको मिलेगा नहीं। यह है सूचना कि कैसे download कर सकते हैं और कब तक download कर सकते हैं और क्या प्रक्रिया है। बस सिर्फ इतना ही है। आशा है आप इस नए सूचना से अवगत हुए होंगे। धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।